हालो मुज़क प्रेंड मुज़क लेवर मैं वाको मुज़क प्रेंड हर्मनी मुज़क जाम नगर से जहन तरह ठोड तो आज हम करने वाने हैं इमेजर स्केक की भ्रीफ या फिर कमपोईशन आइडिया जो भी आप समझना चाहो समझ सकते हो पर यकीन मानते चरिये कि जो मैं आज आपको स्केल जो बताने वाला हूं और जो कोड़ प्रोडेशन बताने वाला हूं वह आपको किसी म्यूजिसियन ने नहीं बताया होगा और नहीं आपको यह पूरे इंटरनेट में कहीं मिलेगा तो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरू कर दीजिए और ऐसे ही या फिर कंपोईजन आइडिया आप सीखना चाहते हैं समझना चाहते हैं ठीक है तो रिफ और कंपोईजन वाला प्लैलिस्ट है उसको जरूर फोलो करिए और साथ में ठीरी वाले वीडियो भ आकामने लागा तो चलिए आगे बढ़ते हैं आज की बात करते हैं तो सबसे पेले तो समझते हैं की मैजर स्केल कैसे होता है सबको पताःएगे मेजर या यह यह नेचरल मेजर सकते हो तीक है पर इसके आंदर जो हम यूस करने वाले हैं क्लासिकल की में बात करूं तो सारे यह कोमल दा है जिसको वेस्टन म्यूजिक के अंदर फ्लैट शिक्स्थवा डिग्री मेजर स्केल कहते हैं फ्लैट शिक्स डिग्री मेजर स्केल ठीक है यानि ए मेजर विद फ्लैट शिक्स ऐसा भी कहा जाता है ठीक है और दूसरा चों करने वाले हैं इसी के साथ हम एड करेंगे कंबाइन करेंगे इसको वह है यह कोमल नहीं है ठीक है इसको वेस्टन म्यूजिक के अंदर सेवन्थ फ्लैट वाला मेजर स्केल कहते हैं या तो इस new m Almost in फेटए वाले मेजर शिक्स और मेजर सैवन्थ कहले। वसके टीक हैef 216 अभी New City करेंगे, सिख्स deflreciर वाला मेजर स्केल य्थी सेवन्थ वाले बात करते हैं यह है सेवन्थ फ्लैट ई मेजर स्कैट ठीक है तो आएए बात करते हैं कोड प्रोग्रेशन की तो यह है हमारा पूरा कोड प्रोग्रेशन कि मेजर फस्ट गोड जी शाप माइनर थर्ड माइनर कोड एए मेजर फूर्थ मेजर कोड एए माइनर कोड फूर्थ माइनर कोड इसके बाद यानि जो रूट वाला कोड है उसको सेवंध इसके बाद वाला जो कोड है वो है फिफ्ट माइनर कोड यह बी माइनर कोड का सेक्ड इन वर्जन और इसके बाद सेवंध मेजर कोड और वापिस इमेजर किसी मेजर स्केल के अंदर सिक्स्ट डिग्री और सेवंध डिग्री को फ्लेट करते हुए आप सेम कोड प्रोग्रेशन को फोलो कर सकते हैं गाने कंपोस्ट कर सकते हैं क्रियेटिवली ठीक है तो इस कोड प्रोग्रेशन के जरिए आप सेड सोंग कर सकते हैं लड़क वैसे गाने आप कर सकते हैं हलकी फुल के चेंजिस करके आप रोमांटिक गाने भी इसमें कंपोज कर सकते हैं एक हलकी सी दीफ है जो मैं आपको सुनाना चाहता हूं तो चलिए आप पीजियो के साथ सुनते हैं कि कैसा साउंड करेगा तो आर्पीजियो बजाना यह आपके उपर डिपेंड होता है कि आप किस प्रकार का आर्पीजियो यूज़ करते हैं मेरे इसाब से 1585 और 158 1012 वागा जो आर्पीजियो है उसको आप अप्लाई करते हो तो काहीं अच्छा साउंड करें आर्पीजियो सीखना चाहते हो तो यह ले जा सकते हैं तो यह वाला वीडियो जरूर देखें तो मुझे उम्हें अध्य है आज का यह और और आपको समझ में आ गया होगा ऐसे यूनिक मेथर से आप कंपोईशन करना चाहते हैं सीखना चाहते हैं को चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए और साथ में नॉटिफि स्वाइब जरूर को विजकल स्थेडिफिए